नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं आपको rpfsi के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा रहा हूँ और आ, आज मैं आपके लिए लाया हूँ दस एक दो हज़ार उन्नीस का थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन पेपर, जिसमें मैं आपको जीएस के पूरे पचास क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। तो बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, हमारा पहला क्वेश्चन है, मांड कहाँ के लोक नृत्य की शैली है? तो ये शैली है दोस्तों राजस्थान की। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो है हमारा, भारत के भारत के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ये की जाती है दोस्तों राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन, आंद्रे अगासी का उपनाम क्या है? आंद्रे अगासी का उपनाम है दोस्तों the Las Vegas kid. Option number तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, तारापुर नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच, उच्च से निम्न अक्षांशों की ओर बहने वाली महासागरीय धाराएं कहलाती हैं। तो ये कहलाती हैं दोस्तों शीतल महाधाराएं, महासागरीय धाराएं। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः है हमारा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छः, इंडियम तत्व की परमाणु संख्या कितनी होती है? तो ये होती है दोस्तों फोर्टी नाइन। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात, शब्द बटरफ्लाई स्ट्रोक किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों तैराकी से। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। Question number eight, question number eight है हमारा, त्वरण ज्ञात त्वरण ज्ञात करने का सूत्र क्या है? त्वरण ज्ञात करने का सूत्र है दोस्तों वेग बटा समय। ऑप्शन नंबर चार हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो इसको बोलते हैं दोस्तों एथेनोइक अम्ल। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस, नाइट्रस ऑक्साइड H N O two का आयनीकरण नियतांक कितना है? यह है दोस्तों four point five into ten की power minus four. Option number दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, शीर्ष ग्रंथि पाइनल ग्लैंड क्या स्रावित करती है? ये स्रावित करती है दोस्तों मेलाटोनिन। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, स्विट्जरलैंड की मुद्रा का नाम क्या है? स्विट्जरलैंड की मुद्रा का नाम है दोस्तों Swiss franc. Swiss franc. Option number दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेरह, झारखंड की राजधानी क्या है? झारखंड की राजधानी है दोस्तों रांची। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, कोशिका में राइबोसोम की खोज किसने की? राइबोसोम की खोज की थी दोस्तों जॉर्ज एमिल पैलाडे ने। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों हमारा, कॉर्नर किक शब्द प्रयोग, कॉर्नर किक शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? तो ये होता है दोस्तों फुटबॉल में प्रयोग। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह, उदार विनिमय उदार विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली L E R M S का विघटन कब हुआ? ये हुआ था दोस्तों मार्च उन्नीस सौ तिरानवे में। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय संसद का निचले सदन कहलाता है? ये कहलाता है दोस्तों लोकसभा। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, भगवान गोमतेश्वर की मूर्ति कहाँ पर है? यह है दोस्तों श्रवण बेलगोला में। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, अनब्रेकेबल एंड ऑटोबायोग्राफी पुस्तक किसने लिखी है? ये लिखी है दोस्तों मैरी कॉम ने। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस, राज्य विधानसभाओं, क्वेश्चन नंबर बीस है हमारा, राज्य विधानसभाओं के चुनाव का दायित्व किसका होता है? ये होता है दोस्तों केंद्रीय चुनाव आयोग का। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, निम्न में से किस देश की सीमा भारत से नहीं मिलती है? ये नहीं मिलती है दोस्तों थाईलैंड की। थाईलैंड जो है भारत के साथ सीमा नहीं साझा करता है। ऑप्शन सॉरी क्वेश्चन नंबर बाईस, भारत के राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं? वो कर सकते हैं दोस्तों दो सदस्यों को मनोनीत, और राज्यसभा में बारह सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस, कलकत्ता क्रिकेट एवं football club C C and F C की स्थापना कब की गई? ये की गई थी दोस्तों सत्रह सौ बानवे एडी में। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर चौबीस, भारत के खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण F S S A I का मुख्यालय कहाँ है? ये स्थित है दोस्तों नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर पच्चीस, सूर्य और बृहस्पति ग्रह के बीच की दूरी कितनी है? तो यह है दोस्तों seven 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 eight point five million kilometre. Option number दो सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर छब्बीस। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है दोस्तों हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था? ये हुआ था दोस्तों बॉम्बे में। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, पद्मपाणि बोधिसत्व के चित्र कहाँ पाए गए हैं? ये पाए गए हैं दोस्तों बादामी गुफाओं में। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट मैचों में शतक बनाने वाली भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी कौन बनी? ये बनी है दोस्तों हरमनप्रीत कौर। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। Question number thirty nine, sorry twenty nine, तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे दोस्तों doctor Vijay L Kelkar. Option number एक सही आंसर हो जाएगा। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीस, आपदा प्रबंधन विधेयक अधिनियम पास हुआ। ये पास हुआ था दोस्तों 2002 में। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर है। हमारा अगला क्वेश्चन है थर्टी वन, लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? ये हुआ था दोस्तों दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। मोरक्को की राजधानी है, मोरक्को की राजधानी है दोस्तों रबात। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, निम्न में से भारत के किस राज्य की विधानसभा सीटों की संख्या सर्वाधिक है? वो है दोस्तों उत्तर प्रदेश। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, एका आंदोलन के नेता कौन थे? एका आंदोलन के नेता थे दोस्तों मदारी पासी। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। Question number thirty five, question number thirty five, मृदा का मृत कार्बनिक घटक कहलाता है। ये कहलाता है दोस्तों ह्यूमस। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। Question number thirty six, Padma नदी किस देश में बहती है? ये बहती है दोस्तों बांग्लादेश में। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों question number thirty seven, question number thirty seven, ऐसा एसआई पद्धति में गुणज टेन की power minus twenty one dash का उपसर्ग है। यह है दोस्तों जेप्टो। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, जीवन स्मृति पुस्तक किसने लिखी? ये लिखी थी दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर ने। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, प्रकाश तरंग का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया? तो ये प्रस्तावित किया गया था दोस्तों क्रिस्टियन क्रिस्टियन ह्यूजेंस के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस, निम्न में से कौन सा खिलाड़ी फुटबॉल से संबंधित नहीं है? वो है दोस्तों माइकल शूमेकर। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर इकतालीस, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है? तो ये होता है दोस्तों पाँच वर्ष के लिए। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस, भारत के सांस्कृतिक इतिहास में उत्तर के उत्तर के नागरों और दक्षिण के द्रविड़ों का संबंध किससे है? वो है दोस्तों मंदिरों से। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, 1946 में बनी अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की थी? ये की थी दोस्तों जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, भारत के संघ शासित प्रदेश किसके द्वारा शासित होते हैं? तो ये होते हैं दोस्तों भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, नील की खेती की दो प्रमुख पद्धतियां निज और डैश थी, दूसरी थी दोस्तों रैयत। ऑप्शन नंबर चार हमारा सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों question number forty six, question number forty six है हमारा सी आर आर का पूर्ण रूप है, वो है दोस्तों cash reserve ratio. Option number दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, Rajya Sabha का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए दोस्तों आपकी आयु तीस वर्ष होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। Question number forty eight, question number forty eight, सामान्य तौर पर डैश पत्तियों से खनिज पदार्थों को पौधों के अन्य भागों में ले जाता है, वो ले जाता है दोस्तों फ्लोएम। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों question number forty nine, question number forty nine है दोस्तों, गडकरी विद्रोह निम्न में से किस स्थान पर हुआ? तो यह हुआ था दोस्तों कोल्हापुर में। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा पचास और लास्टवा क्वेश्चन है दोस्तों, जापान की खाई किस महासागर में स्थित है? वो है दोस्तों प्रशांत महासागर में स्थित है। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसको लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Thanks for watching, thank you.